नमस्कार दोस्तों, कोविड 19 से उत्पन्न हुई आर्थिक विषमता के मद्देनज़र बहुत सारे बोरोवर्स ने moratorium का बेनिफिट लिया या आरबीआई की गाइडलाइंस के अनुसार रीस्ट्रक्चरिंग का Impact भी आने वाले समय में ले सकते हैं। तो ये moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग के Impact को किस प्रकार से हम ओवरऑल लोन पीरियड में कम कर सकते हैं, अपने इंटरेस्ट की बचत कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में यही बात कुछ सिनारियोज के रूप में आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो सबसे पहले दोस्तों सिनारियो वन देखिएगा। मैं ये मान लेता हूं कि एक व्यक्ति ने लगभग मार्च 2019 के आसपास एक 30 लाख रुपए का लोन, होम लोन मान लेते हैं, 15 साल के लिए 180 महीने के लिए लिया था साढ़े आठ परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर, और उस व्यक्ति को लगभग साढ़े उनतीस हज़ार यानी twenty nine thousand five hundred की ईएमआई थी, और अगर वो 180 महीने तक अपने लोन का भुगतान करता तो उसको 53.17 लाख रुपीस का पेमेंट करना पड़ता, यानी टोटल 23.17 या 18 लाख रुपीस का इंटरेस्ट का payment over the period of time होगा। अब क्योंकि लोन लेते समय जनरली हम लोग खुश होते हैं, तो यहाँ पर जिस व्यक्ति की मुद्रा मैंने आपको दिखाई है वो खुश है उस पर्टिकुलर लोन को लेते समय। अब अनफॉर्चुनेटली दोस्तों दूसरे साल में, यानी पहला साल खत्म हो जाता है फरवरी 2020 में, और दूसरा साल जब शुरू होता है मार्च 2020 से, तब सर उस व्यक्ति को, उस बोरोवर को 6 महीने का moratorium लेना पड़ रहा है। और moratorium लेने की वजह से सर, जो कि मार्च 2020 से अगस्त 2020 के पीरियड तक का है, उस व्यक्ति का जो इंटरेस्ट है वो कैपिटलाइज होगा और टोटल मूल बढ़ करके वापस से तीस लाख इक्कीस हजार आठ सौ सत्ताईस हो जाएगा। अगर मैं ये मान लूं कि वो व्यक्ति यह चूज करता है, बोरोवर यह चूज करता है कि सितंबर 2020 से मैं बाकी की इंस्टॉलमेंट में अपना रीपेमेंट कर दूंगा, तो ऐसी परिस्थिति में उस व्यक्ति को, उस बोरोवर को इकतीस हजार चार सौ अट्ठारह रुपये अपनी ईएमआई को साढ़े उनतीस हजार से इकतीस हजार चार सौ, लगभग दो हजार रुपये ईएमआई बढ़ानी पड़ेगी। और ऐसी परिस्थिति में सर टोटल रीपेमेंट चौवन लाख चौवालीस हजार fifty four point four four lakh होगा और इंटरेस्ट का रीपेमेंट भी sir total twenty four point four four lakh होगा, यानी उस व्यक्ति को अल्टीमेटली बोरोवर को one point two seven lakh rupees का पेमेंट करना पड़ेगा इंटरेस्ट का एक्स्ट्रा। तो ये एक चिंता की लकीर उस व्यक्ति के माथे पर निश्चित रूप से आपको दिखाई देगी। मान लीजिए मैं तीसरा सिनारियो आपके सामने रखूं कि वो व्यक्ति कहता है, बोरोवर कहता है, साहब मेरी कोई ईएमआई एनहांसमेंट ना की जाए, यानी ईएमआई मेरी वही उनतीस हजार पाँच सौ के लेवल पर आप तो रखें साहब, लेकिन मेरी किस्तों की संख्या बढ़ा दिए। तो किस्तों की संख्या सर जब बढ़ेगी तो टोटल लोन पीरियड 201 मंथ्स हो जाएगा, इंक्लूडिंग 6 मंथ्स का moratorium.
ऐसी परिस्थिति में सर 57.6 लाख का टोटल रीपेमेंट होगा, जिसमें 27 लाख ब्याज होगा और चार लाख तैंतालीस हजार रुपए का टोटल एक्स्ट्रा इंटरेस्ट का भुगतान जाएगा। यही वो इंटरेस्ट है सर जो लोगों को परेशान कर रहा है कि सर जब मैं moratorium का बेनिफिट लूंगा, रीस्ट्रक्चरिंग का बेनिफिट लूंगा, और इसी प्रकार से सर बैंक भी लोगों को यही सावचेत कर रहे हैं कि अरे भैया आपका इंटरेस्ट का भुगतान इतना बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ यही कहना चाहता हूँ सर कि ये इंटरेस्ट के जो फिगर्स हैं इनकी कैलकुलेशन निश्चित रूप से जब आप इसमें उतरेंगे तो इतनी ज़बरदस्त आपको दिखेगी कि आपको लगेगा कि अरे साहब ये तो बहुत नुकसान होने वाला है। अब इस नुकसान को कैसे कंट्रोल करना है वो मैं आगे आपको बताता हूं। अब मैं यहां पर सर बोरोवर को यह सजेस्ट कर रहा हूं कि वो सिनारियो फोर सोचे कि आज से दो साल बाद लगभग अगस्त 2022 में वो व्यक्ति दो लाख रुपए का एक प्रिंसिपल पेमेंट इकट्ठे कर दे और जैसे कैसे अपनी ईएमआई साढ़े उनतीस हजार की जो ओरिजिनल थी वो चलाता रहे, यानी मैं ईएमआई भी नहीं बढ़वा रहा। ऐसी परिस्थिति में सर जो लोन रीपेमेंट है टोटल 182 मंथ्स रह जाएगा, यानी लगभग 15 साल का लोन 15 साल दो महीने में चुक जाएगा और लोन का रीपेमेंट टोटल इंटरेस्ट सहित तिरपन लाख निन्यानवे हजार fifty three point nine nine lakh में होगा। तो ऐसी परिस्थिति में अप्रोक्सीमेटली दोस्तों 24 लाख का ब्याज देना पड़ेगा, मेरे ओरिजिनली अंडरस्टूड अमाउंट से केवल तिरासी हजार रुपये ज्यादा। यानी अगर मैं कहीं ना कहीं ये सोचूं कि आने वाले समय में मेरी इनकम के लेवल्स बढ़ेंगे, ठीक है, हमेशा सर वक्त एक सा नहीं रहता, बी पॉजिटिव। निश्चित रूप से मैं मानता हूं कि लोगों के इनकम लेवल्स बढ़ेंगे, हो सकता है सर अगले साल ही सिनेरियो डिफरेंट हो, please be positive about that also, क्योंकि मैंने ये तो देख लिया है कि बैंक बहुत हद तक लोगों की सहायता करने में सक्षम आज की डेट में नहीं है और हमें खुद कहीं ना कहीं वो रास्ता खोजना है। तो मैं आपको ये बोल रहा हूं सर कि आप निश्चिंत रहें, अगर हम एक tax advisor से, एक फाइनेंशियल प्लानर से, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से, किसी सीएमए से राय लें और वो हमें सही बात सजेस्ट करें तो हम आने वाले समय में जो moratorium से नुकसान हुआ है उसको कंट्रोल किया जा सकता है। अब इसी व्यक्ति का सर एक और सिनारियो देखिए कि वो व्यक्ति अपनी ईएमआई में कोई एनहांसमेंट नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये मानता हूं कि वो आज से दो साल बाद हर साल एक एक लाख रुपए मूल में यानी प्रिंसिपल में एक्स्ट्रा चुकाएगा। तो ऐसी परिस्थिति में सर उसका टोटल लोन तो 175 मंथ्स में ही खत्म हो जाएगा, यानी अगर 6 महीने moratorium के हटा दूं तो केवल 169 मंथ्स में रीपेमेंट होगा और सर 52.92 लाख का रीपेमेंट करना पड़ेगा, मेरे ओरिजिनली शेड्यूल्ड पेमेंट से पच्चीस हजार रुपए कम। फिर बोल रहा हूं सर कि बात समझिएगा कि आज परिस्थितियां खराब हैं, लेकिन कल जब परिस्थितियां अच्छी होगी उस समय हम बुलेट पेमेंट्स कर सकते हैं, हम प्री पेमेंट्स कर सकते हैं, चाहे पर्सनल लोन हो चाहे होम लोन हो, ये सब जगह बात लागू होगी। तो आप ये मत सोचिए कि साहब मेरे को इतना बड़ा नुकसान होने वाला है। मैं आपको बोल रहा हूं सर, आने वाले समय में जब इनकम लेवल बढ़ेंगे तब हम अपनी ईएमआई का भुगतान बढ़ा करके प्रीपेमेंट करके किसी प्रकार से अपने लोन के रीपेमेंट को कंट्रोल कर पाएंगे।
तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का बेसिक पर्पस मेरा यही था कि मैं आपके सामने ये बात लेकर के आऊं कि सर आज की इस नेगेटिव परिस्थिति में हमें घबराना नहीं है, किसी न किसी प्रकार से ये बात हमें समझनी है, क्योंकि एक प्रकार से सर व्यवस्था ने हमें छोड़ दिया है हमारे ऊपर ही कि हम ही तय करना है कि हमें कैसे भुगतान करना है। अब क्योंकि एक बार के लिए मोरेटोरियम ले लिया है तो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट भी कैपिटलाइज हुआ है, चाहे भारत सरकार ने ब्याज पर ब्याज का आगे के लिए भुगतान बैंकों को करने के लिए इस छः महीने के लिए व्यवस्था स्कीम के रूप में लागू कर दी है, जो मैंने अपनी पिछले वीडियो में डिस्कस करी थी। लेकिन आने वाले समय में सर जब हमारी आर्थिक दशा सुधरेगी, और मैं मानता हूं निश्चित रूप से सुधरेगी, बी पॉजिटिव अबाउट इट, उस समय सर हम जो भी नुकसान खाए हैं इस कोविड नाइन्टीन की वजह से उसकी भरपाई किसी न किसी प्रकार से करने में सक्षम होंगे। यही पॉजिटिविटी का मैसेज लेकर के मैं आज आपके सामने हाजिर हुआ। मेरे साथ रहने के लिए, मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद। मैं उम्मीद करता हूं स्थितियां जल्दी सुधरेगी। Please be positive.